का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित लेटेस्ट अपडेट आपको दे रहे हैं। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित कुछ खास अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि एग्जाम पर बड़ी अपडेट क्या है। 50% ऐसे छात्र हैं जो एग्जाम के पक्ष में लगातार सपोर्ट कर रहे हैं और 50% ऐसे छात्र हैं जो मेरिट के पक्ष पर लगातार सपोर्ट कर रहे हैं। अब आप फैसला किसके पक्ष में होगा, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये भी बताएंगे कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी, काउंसलिंग प्रक्रिया होगी या नहीं, एग्जाम होगा या काउंसलिंग, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। क्योंकि आज का यह वीडियो Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। आज आप ये वीडियो अगर देखें तो ये तो Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित आपके संपूर्ण सवालों के जवाब मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम है कि बिहार में anm की 10709 वैकेंसी के लिए नई नियमावली लागू हो चुकी है और नियमावली के तहत बहुत से छात्र ऐसे हैं जो लगातार यही सवाल कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम होगा या नहीं। कुछ छात्र ऐसे हैं जो लगातार Bihar Anm 10709 भर्ती के एग्जाम के पक्ष में लगातार सपोर्ट कर रहे हैं और आयोग से यही मांग कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में अब एग्जाम ही शुरू किया जाए। क्या उन सभी छात्रों की मांग पूरी होगी या नहीं, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि Bihar Anm 10709 भर्ती की नियमावली क्या है। तो दोस्तों बिहार में anm के 10709 वैकेंसी जब निकाली गई थी तो उसमें साफ निर्देश दिया गया था कि बिहार में anm की 10709 भर्ती की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी वो मेरिट के ही आधार पर होगी। ये विज्ञापन में दर्शाया गया था साफ-साफ कि anm के 10709 भर्ती में सभी छात्रों का चयन मेरिट के ही आधार पर होगा। ऐसे में जब नई नियमावली लागू हो चुकी है तो अब छात्रों के मन में लगातार यही सवाल बन रहा है कि Bihar Anm 10709 भर्ती में क्या नई नियमावली को लागू किया जाएगा या नहीं। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि Bihar Anm 10709 भर्ती में कुछ छात्र anm 10709 भर्ती को कैंसिल कराने की मांग कर रहे हैं और लगातार Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम होने को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ऐसे छात्रों को हम बता दें कि जो छात्र Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम के पक्ष में हैं तो उन छात्रों को हम कहना चाहते हैं कि जो भी छात्र Bihar Anm 10709 भर्ती में एग्जाम के पक्ष में है तो ऐसे छात्रों की मांग पूरी नहीं हो पाएगी, क्योंकि बिहार में एएनएम के 10,709 भर्ती की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी वो केवल मेरिट के ही आधार पर होने वाली है। तो दोस्तों, जो छात्र Bihar Anm 10,709 भर्ती में एग्जाम के पक्ष में सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसे छात्रों के लिए बहुत बुरी खबर है। ऐसे छात्रों के लिए अब बिहार में एएनएम की जो 10,709 भर्ती होगी वो केवल मेरिट के ही आधार पर होगी। अब अगर जो छात्र एग्जाम के पक्ष में सपोर्ट कर रहे हैं उन छात्रों को बताना चाहते हैं कि जो नई वैकेंसी आएगी, नई वैकेंसी एग्जाम के आधार पर होगी, तब आप अपनी तैयारी करके एग्जाम के माध्यम से अपनी ज्वाइनिंग पा सकते हैं। लेकिन Bihar Anm 10,709 भर्ती जो प्रक्रिया है ये केवल मेरिट के ही आधार पर होने वाली है। तो दोस्तों, उम्मीद है मिल गया होगा आपके सभी सवालों का जवाब। Bihar Anm 10,709 भर्ती की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी वो केवल मेरिट के ही आधार पर होगी। आपके सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों को जोड़कर एक मेरिट तैयार की जाएगी और उसी मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। क्योंकि एएनएम की जब विज्ञापन निकाला गया था तो उसमें साफ निर्देश दिया गया था कि आपके हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, जीएनएम और एएनएम और फार्मेसी तथा संविदा के सभी कोर्सों को जोड़कर एक मेरिट तैयार की जाएगी। उसी मेरिट के आधार पर एक कटाप निर्धारित किया जाएगा और उसी कटाप के अनुसार आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों, Bihar Anm 10,709 भर्ती प्रक्रिया में जितने भी अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं उनको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Bihar Anm 10,709 भर्ती जो होगी वो केवल मेरिट के ही आधार पर होने वाली है। आप हर प्रकार की अफवाहों से दूर रहें। आप अपने संपूर्ण डॉक्यूमेंट को जल्द से जल्द इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि काउंसलिंग प्रक्रिया के संबंध में आयोग किसी भी दिन एक नोटिस जारी करके सभी अभ्यर्थियों को सूचित कर सकता है कि Bihar Anm 10,709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया इस दिन से शुरू की जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप Bihar Anm 10,709 भर्ती में अपनी ज्वाइनिंग पाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने संपूर्ण डॉक्यूमेंट को इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि आयोग जैसे ही अपना प्रकाशन करेगा तो उस प्रकाशन के माध्यम से आपके पास कम समय होगा, क्योंकि बिहार में बहुत आ, समय निकल चुका है Bihar Anm 10,709 भर्ती के संबंधित। इसलिए आयोग किसी भी दिन Bihar Anm 10,709 भर्ती से संबंधित काउंसलिंग की नई अपडेट जारी कर सकता है। तो दोस्तों, ये थी महत्वपूर्ण जानकारी Bihar Anm 10,709 भर्ती से संबंधित।